हरियाणवी गायिका हर्षिता दहिया की गोली मारकर हत्या। उभरती हरियाणवी गायिका व डांसर हर्षिता दहिया को कार सवार दो बदमाशों ने गोलियों से भून डाला। वो पानीपत के इसराना के पास मंगलवार शाम को कार में साथियों संग जा रही थी। हर्षिता को पांच गोलियां लगी और उसकी मौके पर ही मौत हो गई। सूचना के बाद पुलिस हमलावरों की तलाश में जुट गई है। वही वारदात इसराना क्षेत्र के चमराड़ा पुख्थला रोड पर हुई है। हर्षिता इसराना क्षेत्र के गांव चमराड़ा गांव में कार्यक्रम के बाद अपने तीन साथियों संग कार में नरेली लौट रही थी। जांच के दौरान पुलिस को मौके से गोलियों के साथ खोल मिले हैं। हत्या की वजह पारिवारिक दुश्मनी, खरखौदा के दो हरियाणवी कलाकारों से कहासुनी या फिर फेसबुक पोस्ट पर कमेंट मानी जा रही है। हर्षिता ने 8 अगस्त को फेसबुक पर एक वीडियो पोस्ट किया था, जिसमें वो कह रही थी कि वीडियो हटाने के लिए उस पर दबाव बनाए जा रहे हैं और उसे जान से खतरा है, मगर वो धमकी देने वाले को बेनकाब कर देगी। उसे अपनी जान की परवाह नहीं है। सोनीपत के गांव नाहरा नाहरी की हर्षिता दहिया फिलहाल अपनी मौसी के घर दिल्ली के नरेला में रह रही थी। पुलिस पूछताछ के सोनीपत के राजथाना गांव के प्रदीप कुमार ने बताया कि वो गायक, लेखक व कलाकार है। 15 अक्टूबर को सोनीपत के देवीलाल पार्क में कई हरियाणवी कलाकार आए हुए थे। वहीं पर उनकी मुलाकात हर्षिता दहिया, घुमड़ के संदीप पहल उर्फ शेंडी और बल्लभगढ़ की संजय कॉलोनी की निशा से हुई थी। उसने बताया कि मंगलवार सुबह आठ बजे संदीप ने उसे कॉल कर बताया कि गाड़ी लेकर इसराना क्षेत्र के चमराड़ा गांव की चौपाला में जाना है। वहां पर युवा किसान जागृति मिशन द्वारा छत्तीस बिरादरी के भाईचारे के लिए कार्यक्रम है। इस पर वो बल्लभगढ़ के पुल के नीचे कार ले गया और वहां से संदीप, निशा और हर्षिता को लेकर गांव में पहुंचा। वहां एक घंटे के कार्यक्रम के बाद उन्होंने गांव की सरपंच सुमन देवी के घर पर खाना खाया। उसके बाद उसने बताया कि दोपहर के बाद वो चारों सोनीपत के लिए चले गए। उसके साथ ही आगे की सीट पर संदीप और पीछे की सीट पर हर्षिता और निशा बैठी थी। अचानक पुख्थला रोड पर मुर्गी फार्म के पास काले रंग की फोर्ड फिगो सवार दो बदमाशों ने कार अड़ाकर उसकी गाड़ी रुकवा ली। कार से पहले एक बदमाश उतरा और उसने कहा कि उसे हर्षिता से हिसाब चुकता करना है, इसलिए बाकी तीनों कार से उतरकर भाग जाए, नहीं तो अपनी जान से हाथ धो बैठेंगे। इस पर वो संदीप व निशा खिड़की खोलकर खेतों की तरफ भाग गए। तभी कार से दूसरा बदमाश उतरा और दोनों ने हर्षिता को गोलियों से भून डाला। ग्रामीणों ने वारदात की सूचना पुलिस को दी। पुलिस जांच में हर्षिता की गर्दन पर गोलियों के कई निशान मिले। SP Rahul Sharma, DSP crime Deshraj व एफएसएल की टीम ने भी मौका मुआयना किया। थाना इसराना पुलिस ने प्रदीप कुमार के बयान पर अज्ञात लोगों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज कर लिया है। एसपी राहुल शर्मा ने बताया कि हर्षिता की हत्या के कारणों का पता लगाया जा रहा है। हत्यारों की तलाश में सीआईए वन टू थाना इसराना और साइबर सेल की टीमें सोनीपत, दिल्ली, रोहतक, खरखौदा व आसपास के क्षेत्र में छापेमारी कर रही है। बुधवार को हर्षिता के पोस्टमार्टम के बाद ही पता चल जाएगा कि उसे कितनी गोलियां लगी हुई हैं। पुलिस के अनुसार हर्षिता की मां पुलिस के अनुसार हर्षिता की मां की मौत हो चुकी है। उसकी मां को जीजा ने मार दिया था। जीजा ने उसे व उसकी बहन को जान से मारने की धमकी दे रखी थी। हर्षिता की बहन भी जीजा के चंगुल से छूटकर भाग गई थी, जबकि हर्षिता मौसी के घर नरेली रह रही थी। बल्लभगढ़ की निशा ने बताया कि वो तीन दिन पहले ही फेसबुक के जरिए हर्षिता के संपर्क में आई थी। उसे हर्षिता के परिवार के बारे में जानकारी नहीं है। गुमड़ से संदीप ने बताया कि उसकी चार दिन पहले ही फेसबुक के जरिए हर्षिता से बातचीत हुई थी। हर्षिता किसानों व छब्बीस हर्षिता किसानों व छत्तीस बिरादरी के बारे में बात कर रही थी। हर्षिता ने उसे नहीं बताया था कि उसे जान का खतरा है। तो देखते रहिए all India news, प्रिया की रिपोर्ट।